हाय गाइस, हमने जो new series स्टार्ट की है अगेंस्ट द गॉड, उसका पार्ट 26 हमने अभी मिस टू पर अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक एंड स्क्रीन में हमने लगा दिया है। इस वीडियो के बाद उसको जरूर देखें। जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि श्रेक एकेडमी ने तियानलिंग एकेडमी को हरा दिया था और इतनी ज्यादा बार देखकर खुद श्रेक की टीचर जो शॉक हो गई थी। और पहले तो उन्हें ये लग रहा था कि श्रेक एकेडमी जिसमें सिर्फ रिजर्व टीम के मेंबर हैं, वो भला इनसे कैसे लड़ पाएंगे, लेकिन अब उन्हें समझ आ गया है कि ये बिल्कुल इनसे लड़ सकते हैं। वहीं हम सन एंड मून एम्पायर को देखते हैं जहां मीटिंग हो रही थी और उसमें उनका मेंटर बताता है कि उन्होंने श्रेक के बारे में इन्वेस्टिगेशन की है और उन्हें पता चला है कि जो ये सात लोग हैं इनमें सिर्फ बीबी, जू शानसी और जियांग नैन ही सीनियर हैं और इनका भी एडमिशन इन कोर्टयार्ड में ही इसी साल हुआ है। बाकी वो जो यंग मैन यू हाओ है उसके बारे में हमें कुछ नहीं पता चला कि वो कहाँ से बिलोंग करता है। वहाँ बच्चे सोचने लगते हैं कि क्या वो सच में छह लाख वाली सोल रिंग पोसेस करता है, जिस पर कुछ बच्चे कहते हैं कि ये पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि आज के मैच में जो उसने स्पिरिट पावर को यूज किया उससे मुझे डाउट है कि उसके पास छह लाख साल पुरानी सोल रिंग नहीं है, लेकिन उसका जो आइस एट्रीब्यूट है वो बहुत ज्यादा प्योर है और हाई लेवल का है। जब तियानलिंग ने अपना भाला छोड़ा था, यू हाओ ने शेनसे के ऊपर लाइटनिंग शॉक का यूज किया जिससे शेनसे एक सेकंड के लिए फ्रीज हो गया। वो जरूर उसका मेंटल अटैक था, यानी उसके पास स्पिरिचुअल आई की भी पार है और इसका मतलब ये है कि वो ड्यूअल मार्शल सोल रखता है। उसको देखकर लगता है कि वो काफी टैलेंटेड है और जो उसकी डबल मार्शल स्पिरिट है वो उसे बहुत आगे तक ले जाएगी, लेकिन अभी वो बहुत छोटा है और हमसे कम्पीट करने के लायक नहीं है। इस पर उनका स्टूडेंट लीडर चिढ़ सा जाता है और कहता है कि क्या आप ये कहना चाहते हैं कि अगर वो यू हाओ हमारी एज का होता तो हमें हरा देता, जिस पर मेंटर कहते हैं कि आखिर तुम ये पूछकर क्या साबित करना चाहते हो, जिस पर वो स्टूडेंट लीडर कहता है कि भले ही उसके पास डबल मार्शल स्पिरिट है लेकिन मैं भी डबल कल्टीवेशन का टीचर हूँ और भले ही वो मेरी एज का होता वो मुझे नहीं हरा सकता था। उसका टीचर ये देखकर हंसता है और कहता है कि मुझे तुम्हारा ये पॉजिटिव एटीट्यूड काफी पसंद आया और फिर उन्हें बताता है कि पिछले तीन हजार सालों से श्रेक एकेडमी हमें दबाती हुई आई है, लेकिन इस बार हम उनसे बदला जरूर लेंगे। ये हमारे पास एक मौका है और हमें इसे हाथ से नहीं जाने देना है। लेकिन लीडर कहता है कि उनका अगला मैच ज़ेनतियान एकेडमी के साथ होना है और मुझे तो ये डर है कि कहीं वो ज़ेनतियान एकेडमी से ही ना हार जाए क्योंकि उनकी टीम में सारे रिजर्व टीम मेंबर्स हैं।
वहीं श्रेक एकेडमी में वो लोग अगले मैच की प्लानिंग कर रहे हैं और टीचर्स वो ने उन्हें ये स्ट्रैटेजी बताई है कि जब तुम जेन टेन एकेडमी से लड़ो तो जू शानसी अपनी पार का यूज करके अपनी पोजीशन को उनके लीडर के साथ स्वैप कर दे, जिससे उनका लीडर इन छह श्रेक डेविल्स के बीच में फंस जाएगा और फिर हम उन्हें आराम से हरा देंगे। लेकिन इस केस में जू शानसी भी उन छह ओपोनेंट्स के बीच में फंस जाए और ये जू शानसी के लिए बहुत दिक्कत की बात होगी। लेकिन उसकी टीचर समझाती है कि तुम्हारा मेन स्किल डिफेंस है और तुम थोड़े समय के लिए बड़ी से बड़ी पार से बच सकते हो, इसलिए जब तुम उन छह ओपोनेंट के बीच फंस जाओगे तो तुम्हें अपनी डिफेंस पार का यूज करके बस तब तक बचना है जब तक ये छह श्रेक डेविल्स उसके लीडर को ना हरा दे, क्योंकि लीडर के हारते ही उनकी टीम बिखर जाएगी और वो ऑटोमेटिकली हार जाएंगे। यू हाउ कहता है कि जू शानसी तो इतने ताकतवर हैं कि अगर वो उन छह के बीच चले गए तो वो अकेले ही उन छह को हरा सकते हैं, जिस पर बीबी कहता है कि ये स्ट्रैटेजी सिर्फ तभी पॉसिबल है जब ग्रुप बैटल होए हमारा, लेकिन अगर इंडिविजुअल बैटल या दो दो तीन बैटल हुई तो ये हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। अगर हम जेंग तियान एकेडमी से लड़ते हैं और जीत जाते हैं तो जब तक हमारे बाकी मेन मेंबर्स भी आ जाएंगे और फिर तुम्हें रिलीफ मिल सकेगा। और फिर अगले दिन अरीना में मैच स्टार्ट होता है और दोनों टीम के कैप्टन को बुलाया जाता है और वो लॉटरी निकालेंगे और उस लॉटरी के बेसिस पर ये डिसाइड होगा कि इनके बीच ग्रुप बैटल होगी या दो दो तीन बैटल। उनका कैप्टन और बीबी लॉटरी निकालते हैं। उनका लीडर लेवल 58 का वॉर स्पिरिट मास्टर है और ये इतना ताकतवर है कि इस अकेले ने अपने पिछले मैच में अपनी टीम को जितवाया है। वो दोनों लॉटरी निकालते हैं और रिजल्ट फिर दो दो तीन बैटल का आता है। ये देखकर श्रेक डेविल्स निराश हो जाते हैं क्योंकि ऐसा मैच उस टीम के लिए बेनिफिट होता है जिसमें सभी लोग बहुत ज्यादा पावरफुल हों, यानी ये चीज जेंग थियान के लिए बेनिफिशियल है। उनकी टीचर उनको हिम्मत देती है कि मुझे पता है कि ये तुम्हारे लिए थोड़ा मुश्किल होने वाला है, लेकिन हम श्रेक एकेडमी वाले कभी हार नहीं मानते हैं। बीबी भी अपनी टीममेट्स को समझाता है कि अगर हम अब इस वजह से डर जाते हैं तो हम श्रेक एकेडमी के स्टूडेंट्स कहलाने के लायक नहीं। हमें अपनी हिम्मत जोड़कर पूरी तरह से आगे बढ़ना है और इनको हराना है। टीचर जुओ पहले जू शानसी और जियांग नानन को जाने को कहती है। टीचर फिर उन्हें ओपोनेंट टीम मेंबर्स के बारे में बताती है कि उनकी टीम में ये मर्सिलेस और मेंगदी हैं। मेंगदी लेवल 53 पर है और उसके पास एंजल की मार्शल सोल है। रोम्पर के पास मेंटल असॉल्ट ब्रांच की मार्शल सोल है और वो लेवल 52 पर है। अब फर्स्ट राउंड के अंदर श्रेक से जू शानशी और जियांग नानन आगे आते हैं। टीचर वो कहती है कि अगर मैं जियांग टैंग की लीडर होती तो उनकी टीम में से यू और मेंगदी को भेजती और उनका गेस एकदम सही निकलता है क्योंकि जियांग टैंग से यही दोनों आगे लड़ने आते हैं। यू और मेंगदी जू शानसी और जियांग नानन को अपना इंट्रो देते हैं और अब होस्ट उनके बीच मुकाबला शुरू कर देती है।
यू और मेंगदी अपनी मार्शल सोल को निकालते हैं और वो मेंगदी की मार्शल सोल को देखकर हैरान हो जाते हैं क्योंकि वो एंगर की मार्शल सोल थी। एंजल की मार्शल सोल बहुत ही ज़्यादा रेयर है क्योंकि ये एकदम टॉप की मार्शल सोल है और इसकी इन्नेट सोल पर ट्वेंटी थी। आपको याद दिला दूँगी तांग शांग के इन्नेट सोल पर टेन थी। टीचर्स वो बताती है कि एंजल की मार्शल सोल अपने सुपर अटैक के लिए जानी जाती है क्योंकि दस हज़ार साल पहले जो बहुत बड़ी वॉर इस कॉन्टिनेंट में हुई थी, उस बैटल में तांग शांग ने दो बड़ी महाशक्तियों का सामना किया था और उनमें से एक बड़ी महाशक्ति एंजल गॉड थी और उसका नाम क्वेन रेंजियो था। अब मेंग दी और यू उन पर हमला कर देते हैं और जू शानसी और जियांग भी उन पर काउंटर अटैक करते हैं और पहले ये हेड ऑन बैटल करते हैं और फिर अपने अपने वेपन्स निकालकर एक दूसरे को हराने की कोशिश करते हैं। यू और मेंडी एक संग जू शानसी पर हमला कर देते हैं और मेंगदी का अटैक जू शानशी को लगने ही वाला था कि तभी वो अपनी पोजीशन को यू के साथ चेंज कर लेता है, जिससे अब मेंगदी का अटैक यू को ही लगने लगता है। लेकिन यू की स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट है और वो बिना किसी मेहनत के आराम से उससे बच जाता है और वो अटैक फिर पीछे जियांग नैनन को लगने लगता है। हालाँकि वो शील्ड क्रिएट करके उसे बच जाती है, लेकिन फिर भी उसे काफ़ी हानि पहुँचती है और फिर ये उस पर हमला कर देता है और उसको कई सारे कट्स दे देती है। जियांग नैनन के शरीर से खून आने लगता है। जू शानसी उसको बचाने के लिए वहाँ जाने लगता है, लेकिन मेंगदी उसे रोक देती है। कहती है कि तुम पहले मुझसे तो लड़ लो, मैं तुम्हें उसके पास नहीं जाने दूँगी। ये कहकर वो जू शानसी पर हमला कर देती है और वहाँ जियांग नैनन घायल पे घायल होने लगती है। जू शानसी जियांग नैनन को पिटते हुए देख रहा है और वो उसको बचा नहीं पा रहा है और उसका मन बहुत ज़्यादा दुखी हो रहा है। उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी आ रहा है और फिर तभी उसके अंदर ब्लड एक्टिवेशन हो जाता है। ये देखकर टीचर जुओ समझ जाती है कि ये उसका ब्लड एक्टिवेट हो रहा है। बीबी पूछता है कि इसका मतलब क्या है, जिस पर वो बताती है कि जू शानसी की मार्शल सोल बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। मैंने कई एंशिएंट बुक्स में पढ़ा है कि उसकी मार्शल सोल के अंदर जुआन मिंग को कोई रिचुअल करके जगाया जा सकता है, लेकिन अभी जू शानसी के अंदर वो जुआन स्पिरिट सील हुई पड़ी है और अगर वो अनलॉक हो जाती है तो जू शानसी बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। हम देखते हैं कि वो सील कमज़ोर पड़ने लगती है और जुआन स्पिरिट बाहर आने लगती है, जिसे जू शानसी के अंदर एक डार्क ऑरा आ जाता है और वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाता है। और यू जो कि जियांग नानन को मारने ही वाला था, उसके आगे तभी एक शील्ड आ जाती है और ये शील्ड जू शानसी की है और इस शील्ड से टकराकर ये बहुत दूर धकेल दिया जाता है। ये देखकर मेंगदी अपनी तलवार से जियांग नानन पर हमला करने लगती है, लेकिन गुस्से में आया हुआ जू शानसी मेंगदी पर हमला कर देता है और अपने बहुत ही ताकतवर ड्रैगन से उसको रोक देता है।
ये ड्रैगन एक डिवाइन लीनिएज का बीस्ट है और इसका नाम जुआन वू है। वैंगडोंग कहता है कि आखिर ये उसकी सील अभी क्यों टूटी, जिस पर बीबी बताता है कि ये उसके नैनन के प्रति प्यार की वजह से हुआ, जिस वजह से उसकी टेम्परेरीली सील टूट गई। मेंगदी फिर पीछे से जियांग नैनन पर हमला कर देती है और फिर जू शांसी उसके पास जाकर जियांग नैनन को बचाते हुए उस पर हमला करने लगता है। भले ही जू शांसी बहुत ही ज्यादा पावरफुल अभी के लिए हो गया है, लेकिन मेंगदी के पास एंजल स्पिरिट पावर है और इससे बच पाना बहुत मुश्किल है। मेंगदी अकेले भी इन दोनों को हराने की पार रखती है और जियांग नैनन जब ये देखती है कि जू शांसी उसको बचाने के लिए खुद की भी परवाह नहीं कर रहा है, तो उसको खुद के लिए दुखी महसूस होने लगता है कि वो जू शांसी के साथ ऐसा बिहेव करती थी। मेंगदी अब अपने एंजल अवतार में आ जाती है और उसके अंदर से बहुत ज्यादा ऑरा निकलने लगता है। जियांग नैनन जू शांसी से पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, क्या तुम्हें चोट लगी है? जू शांसी बहुत दर्द में है, लेकिन फिर भी वो खुश होकर कहता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ और हमेशा तुम्हारी रक्षा करूंगा। मेंगदी अपनी डिवाइन स्वॉर्ड को निकालती है और अपना सबसे पावरफुल अटैक करने लगती है। जू शांसी जियांग नैनन को कहता है कि मैं इसे सिर्फ तीन सेकंड के लिए फ्रीज कर पाऊंगा और इन तीन सेकंड में तुम्हें इसे हराना होगा। जियांग नैनन समझ आती है कि जू शांसी अपने उस डिवाइन बीस्ट अवतार में आ जाता है और उसके बाद से स्वॉर्ड अटैक को अपने ऊपर ले लेता है और उसे रोकने लगता है। जू शांसी के मुंह से बहुत ज्यादा खून निकलने लगता है और फिर तभी इन तीन सेकंड्स में जियांग नैनन अपनी स्पीड का यूज करते हुए उसकी तलवार के ऊपर चढ़कर मेंगदी के पास पहुंच जाती है और फिर उसे वहां बहुत जोर से किक मारती है, जिससे मेंगदी बाहर जाकर गिरती है और वो भी आउट हो जाती है। और इस तरह जू शांसी और जियांग नैनन जीत जाते हैं। अब अगले मैच में ये दोनों थकान और चोट की वजह से नहीं लड़ सकते, इसलिए ये दोनों रेस्ट के लिए चले जाते हैं। और अब अगला मैच काय तू और जियाओ जियाओ लड़ने के लिए आगे जाते हैं और ओपोनेंट की टीम से भी दो लोग आते हैं और ये चारों एक दूसरे से लड़ने के लिए अपनी मार्शल स्पिरिट को निकालते हैं और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।